तो आज के हमारी इस online class में हम आपके साथ discuss करने जा रहे हैं conditional formatting और मैं अनिल यादे भी से request करूँगा कि और recording अस्टार्ट कर लिया है तो हमने custom formatting के बारे में जाना था custom formatting में हमने बहुत सारे conditional formatting को यूज किया था अब बात करते हैं हम conditional formatting में अब conditional formatting का इस्तिमाल क्यों होता है इसके बारे में एक बार जान लेजिए जैसे कि नाम से पता चलता है विद कंडिशन राइट जैसे कि मुझे मैंने इसको select और color कर दिया अब ए 22 पी क्या रिखा हुआ है इससे कोई font नहीं बता है इससे just color कर दिया लेकिन मुझे यहीं पर condition दिला है कि इसकी value 17 हो गई तो formatting हमें manually हटाना परेगा automatic तो हटेगा नहीं इसके लिए हम conditional formatting यूज करते हैं दूसरी इसकी जरूरत क्यों पड़ती है हमें क्या जरूरत है किसी condition पर color को highlight करने का इसका जबाव यह है कि जब आफिस में हम लोग जब report पेज करते हैं या रूपी report को show करते हैं या report किसी को भेजते हैं तो हमें कुछ important fact होते हैं जिसको हमें दर्साने होते हैं हमें बताने होते है कि हाँ आप पूरा report ना देके इस मोटा मोटे चीजहों को देख लो जैसे आप book परते हैं तो book में बहुत सारे heading सही बहुत सारे जो definitions होते हैं वो बोल लिखे रहाते हैं तो बोल लिखे रहाते हैं ताकि पढ़ने वाले इस चीज़ को जान जाए दिसीतर वेरी important उसी तरह से रिपोर्ट जब बनाएं तो आप बताएं कि दिसीतर वेरी important आप इसको ज़रूर देगे तो कैसे करेंगे चलें सबसे पहले आपको selection करना होगा उस area का उस column का उस ग्रो का उसके ऊपर आप condition formatting में जाएंगे तो आपके सामने कई सारे categories है तो one by one इन category को देखते हैं सबसे पहला highlight sales rules तो इसमें आता है greater than तो आप इसमें क्लिक किया तो by default इसमें 18 ले लिया आप यहाँ पे अपने हिसाफ से value दे सकते हैं तो 50 से उपर देखिए जो values है वो highlight होगा है बट एक default colors है आप चाहते हैं कि आपका अपना format या कोई और color चाहते हैं तो उस case में आप यहाँ पे drop down करके different colors को select कर सकते हैं अधर बाइच आप custom format में जाके अपने लिए खुद के formatting create कर सकते हैं क्लियर है सर राउल जी यह सर डाउट तो नहीं है नो डाउट तो नहीं है इसमें आगे बढ़ते हैं अब इसमें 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 गेटर दान है इसी less than है किसी number से छोटा और इसी में आपके पास between है between two numbers minus and negative positive दोनों दे सकते हैं और इसी में आपका तीसरा equal to है जान लेजिए तो तीन चीजे ऊपर है greater than less than between इनके ऊपर जो है आप सिर्फ दे सकते हैं क्या number, date and time मतलब कि आप जो है किसी number पर condition लगा सकते है greater than less than equal to किसी नाम पर तो ही लगा सकते है अब यहां तो कर सकते है greater than पूझा या किसी particular date के ऊपर greater than less than equal to between का सकते हैं लेकिन जो equal to है equal to में आप कुछ भी दे सकते हैं equal to number 17 या equal to text जडीवीन या equal to एक particular date जैसे कि हमारे पास पूझा और कहीं पैसे मैं लिग दिया पूझा से अब तक मतलब कर तक मतलब कर दे पूजा पूजा सिंग बोट अगर सेम उसी तरह से माली जी यहां पी में पास डैली है और कहीं और पी न्यू डैली है अब डैली न्यू डैली पी तो सेम है हुआ हुआ है है एक सब्सक्राइब में आएंगे तो मैं यहां पर पूजा कर दों तो पूजा और पूजा ही रहाएगा पूजा सिंग हाइलाइट नहीं होगा तो टेक्स्ट डैट कंटीन के यूज होता है कि मिलता जुलता जो मतलगी कंट्रोल एफ जैसा होता है उस तरह से तो यहां पर अगर मैं मालीजे टी कर दिया है जहां जाँ टी है वह हालाइट हो जा अब टेक्स्ट डैट के बाद बात करते हैं तो अब यहां पर अगर मालीजे कि मुझे कोई पर्टिकुलर डेट हाइलाइट करना है तो इक्वल टू करना है तो आज का डेट है अमारा मालेजिए दो है तो है कि हमेशा दो रहेगा यह करने ओपन करूँगा तीन नहीं होगा दो ही रहेगा मुझे तरह से अगर मैं बिट्वीन कर देता हूं तो बिट्वीन में भी ओई डेट रहेगा जो भी डेट डालेगा फिक्स रहेगा मैं चाहता हूं कि मेरा डेट मेरे system date की according चले मैं चाहता हूं कि मेरी date system date की according चले तो उस case में हम यहां पर as a date occurring का इस्तेबाल करेंगे as a date occurring और as a date occurring में यहां पर हमारे पास है yesterday उसलों कि कल की rate, today, आज की rate अब मैंने OK कर दिया तो यह दो बारा फिक्स नहीं रहेगा कल जैसे फाइल ओपिन करूँगा तो यह आपको तीन बारा दिखाएगा ऐसे यहाँ पर टुमारो ऐसे यहाँ पर इन दा लास्ट सेवन डेज इस वीक नेक्स वीक लास्ट मंथ दिस मंथ ऐसी इस तरह से हाईलाइट करेगा और यह आपके सिस्टम डेट के साथ connected रहेगा जब इसको आप ओपन करना चाहे उसको ओपन कर सकते ज़्टि चेंज कर सकते हैं जब चेंज होगी अपने आप यह चेंज कर लेगा उसके बाद नेक्स रहता है दुब्लिकेट जैसे आपको ऐसा लगता है कि स्लेक्टेट शेल या एक कॉलन में कोई वैलू मोर दन वन टाइम है तो आप दुब्लिकेट से उसको हाइलाइट कर सकते है या मैं चाहता हूँ कि मेरे किसी डेटा ओना कॉलन है इसमें अकाउंट न दन वन-टाइम करें मुझे पता सकता है यहां प्रकाइब के ओने एक जाएंगे और एक समय को हाथ करना करना कर चकते मैं क्यंक्क्लाूं तो यहां पर आपके पास गिंटर दैन बिट्वी इकवल टू टेक्स दैट कंटेन इडेट आपनिंग एंड दुब्लिकेट वैल इस सारे ओफिसन समझ में आगे हैं आप लोगों को जैसे कि मुझे इस डेटा में से टॉप क्वांटिटी को या मालेज़े की टॉप इमाउंट को हाइलाइट करता है तो यहां पर हमने क्या किया टॉप बॉटम में टॉप टेन आएगा अब टॉप टेन के जगहाँ पर मैं अपना टॉप फाइब टॉप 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 अंडेट चो दिना जाहूं दी सकता है वह आपके हाइस्ट वैलो टाइब हो जाएगा और एक वैलो है तो बॉटम फाइब भी बॉटम टेन बॉटम फाइब जो करना चाहते है वह आपका सबसे लुएस्ट को हाइलाइट कर देगा तो लुएस्ट मुझा कि इसकी वैलो के पोजीशन नहीं वैलो की हिसाफ से आप से जाहां मालेजिए कि टॉप टेन की एक से हंडेड तक है नब्य से हंडेड है लाइंट तो वैलो की साफ से करेंगा रिसमें टॉप टेन परसंटेजेंप बॉटम टेन परसंटेज एक परसंटाइस के अकॉर्डिंग बट करता है तो इसको शुचा होगा अब बात करते हैं अब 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 अभरेज एड विल्लो अवरेज तो अच्छा सेल किया है उसको हाइलाइट कर तो कैसे पता चलेगा कि कौन सा सेल अच्छा है कि यह पता रहा ना मुश्किल है ला कि कौन से सेल्स जो है वह अच्छा है तो उस केस में हम क्या करेंगे इसका आवरेज निगा लेंगे बाई 49 इसका आवरेज है तो आवरेज से ऊपर अच्छा सेल है आवरेज से नीजिए अच्छा सेल नहीं है तो हम इसको स्लेक करेंगे और यहां अबव आवरेज करेंगे अबव आवरेज करेंगे तो जो आपका यह 49 से उपर है वह आपका हाइलाइट हो जाएगा कलके डेट में value change होती है तो average change होगा और average change होगा तो automatically आपका highlight ही change होता है ऐसे below average same work करता है ठीक है जे सब तो top bottom भी आपको समझ में आ गया होगा अगरा category है data bar अब मुझे पता करना है कि sales सबसे माले जी कि हम कुछ आपते है 62 सबसे highest sale है या सबसे lowest sale है पोजीशन क्या है इस पूरे data क्योंकि इस पे हम कोई चार्ट नहीं लगा सकते है क्योंकि data कापी बड़ा है अगर चार्ट लगाओं वादो दिक्कत हो जाएगा तो यहां में data bar बार क्रियेट कर देगा और इस बार सबसे आपको पता चाजाएगा कि इसमें अगरे अज़ें है कि अचले इस आज़ा अज़ें अज़ें हो है है नबस देटे में आज़ें तो सेलेक किया और यहां पर हमने बाढ़ लेए जैसे मेरा नंबर्स बढ़ आए उस तरीके से मेरा ठीक है ठीक है और इसी में अगला होता है कलर स्केल कैनल देटा वार की तरह ही काम करता है तो मैंने इसको सब्सक्राइब किया जैसे आटा कलर रें अपर या फीड बॉट्म लॉट्म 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 अपर मिडल इस सब्सक्रा सकते हैं यह फिसकर इसे नहीं कर सकते हैं, कि यहाँ के अफिन रख यहाँ अफैर च सब्सक्राइच करें कि यहाँ में Cristiano में 45 सब्सक्राइच है तो किस ब्र dauर है इसके लिए यहाँ पर आपका थर्टी नाइन हो गया तो अपना स्वेप हो जाता है इसका यूज हम लोग जो है ज़्यातर इसमें करते हैं डैश्बूर्स पर गदादे ठीक है आप कोशन आता है कि क्या इसके लावा और भी है देखिए आप जब भी जाते हैं जो बाहर आपको दिया हुआ है यह आपका अब जस आता यूजग कमांड जिसकी ग्रेटर दैन है लेस दैन है यह धीडियुआ को सब्सक्राइब करेंदे लेकि अपना पर इसके में फिल्क जीब्ड़ करेंन आतली जो बाकर आपकी शूप्शन से हैं वो बाख्योज और अको पिल्ट्वीन तो अप्वन्मय में और या new rules भी मिलेगा अब यहां format cell contain that पर जाएंगे यहां रहें between not between equal to not equal to better than less than इस अधिकरा होगा अप्राय करने का तरीका है क्या है हमें equal to हम यहां पर condition 40 डाल दाल और यहां पर अपनी formatting select करेंगे हुआ है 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 क्लिए रहे है है जी सब्सक्राइब अब आगला पार्थ दिक क्रंडिशन फॉर्मेंटिंग को मैं चाहर तीर चाहर बताऊंगा पहली क्लास है इसके अंदर ट्रिक्स की और यूज फॉर्मेंटिंग को पढ़ेंगे आपकी कोशन के उपर वापस आते हैं आपके कोश्चन किया था तो मैने पास एक डेटा है यहां देखी प्रोफिट्ट एड लोज जो पोजीटीव है वह हमारा फॉर्मेंट भॉल्ट संब्री जी एक परोफिट्ंथf weekलीज टिफे डिफे टिफे अभी आया नहीं ए तो मुझे इस मे पर पालो उच्टविकर करना है करना सिध्र दिखाना सब्सक्राइब न्हरुंड हो आप 9 जीगे इ। वाले को दिखाना है नो ङोेफिट जो लॉभ है ठीक है जी है और यहां पर टैक्स किसी तरह का टैक्स ना अपडेट कि इसके लिए हम कस्टम फॉर्मेंटिंग में जाएंगा कि मुझे विज्विलिटी चाहिए इसलिए यहां पर मैं देता हूं प्रॉफिट कि पहला अस्तान जो होता है वो किसका होता है पॉजिटिव का होता है इसके फिर सेमिल को मैं उलीटे का इसके फिर में चाहर होता है इसी तरह से इसके चार है तो पहला किसक्ता क्लेए पिर जाता है पॉफिट अध्य दूसरा गाल जाता हैは ल सकतुरकिशा जाता है सी नो थैन ऑलद्स्थ महादाillarता है पडीस और गोंट्देक्सठा तेजिए इसका डेटा शोग नहीं करें तोंकि डेटा के लिए मुझे जिरो या टैक्स लगाना पड़ेका प्रोफिट के बाद जीरो प्रोफिट के बाद और सेमी कॉलंड से पहले जाटंड नो प्रोफिट नो लॉग और जीरो से पहले हुवा कि चे this है कि और स्केलिये टेक्स के लिए डेंगे रेटेस के लिए लगाएंगे जी रहा है तेक्स के लिए at the rate होता है इसकी practice का लीजिए कल की class में हम conditional formatting पे आगे पढ़ेंगे